आद्य संवाददाता देवर्षि नारद जयंती पर रविवार को राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के राजीव गांधी सभागार में विश्व संवाद केंद्र अजयमेरू द्वारा पत्रकार सम्मान समारोह और विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया। देवर्षि नारद जयंती के उपलक्ष्य में 21 मई रविवार को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के राजीव गांधी सभागार में सुबह 11 बजे से विचार गोष्ठी और पत्रकार सम्मान समारोह रखा गया, जिसमें मुख्य वक्ता पाञ्चजन्य के प्रधान संपादक हितेश शंकर थे, जबकि मुख्य अतिथि राजस्थान धरोहर संरक्षण एवं प्रोन्नति प्राधिकरण के अध्यक्ष ओंकार सिंह लखावत रहे। वहीं अध्यक्षता माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर बी एल चौधरी ने की। इस अवसर पर अतिथि और वक्ताओं ने आदिकाल की पत्रकारिता और आज की पत्रकारिता के बीच के अंतर को विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से सदन के समक्ष प्रस्तुत किया और लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को अपनी पत्रकारिता के माध्यम से समाज और सामाजिक उत्थान की ओर अग्रसर करने का आह्वान किया।
आप माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता विश्वविद्यालय भोपाल की गवर्निंग काउंसिल के भी सदस्य हैं। समाचार व विपणन की दुनिया के साथ राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय वृत्तचित्रों का निर्माण, वाइल्ड लाइफ शोज़ और टीवी तथा वाद विवाद के क्षेत्र में आपने विशेष रूप से कार्य किया। आप वर्तमान में पाञ्चजन्य के प्रधान संपादक के नाते दायित्व का निर्वहन कर रहे हैं। मैं हमारी संस्था के अध्यक्ष माननीय एसपी मित्तल, जो प्रमुख पत्रकार हैं ajmer के, आग्रह करूँगा कि उन्हें उपरना पहनाकर उनका स्वागत करें। मैं विश्व संवाद केंद्र समिति के हमारे सदस्य श्रीमान राजेंद्र जी लालवानी से निवेदन करूँगा कि उन्हें शॉल पहनाकर उन्हें सम्मान करें।
पिछले पाँच वर्षों से ajmer में ये पत्रकार सम्मान समारोह और नारद जयंती कार्यक्रम विश्व संवाद केंद्र के माध्यम से हम आयोजित कर रहे हैं। विश्व संवाद केंद्र भारतीय जो सनातन मंगलकारी चिंतन है, उसको देश और विश्व में प्रतिष्ठित करने, सकारात्मक और मूल्यपरक पत्रकारिता को प्रोत्साहित करने के लिए और इसलिए विभिन्न पत्रकारों, लेखकों, समाज में जनमत निर्माण करने वाले बुद्धिजीवियों, इनके मध्य संवाद के एक सेतु और मंच के रूप में विश्व संवाद केंद्र देश भर में अपनी विभिन्न श्रृंखलाओं के माध्यम से कार्यरत है। लगभग पंद्रह साल पहले राजस्थान में तीन स्थानों पर इसका कार्य प्रारंभ हुआ।
मरीचि से प्रारंभ होता है और नारद के साथ में समाप्त होता है। तो पितामह के दसवें मानस पुत्र नारद लेकिन नारद के साथ में जब पितामह ने कहा कि तुम सृष्टि संरचना करो, नारद जी ने पिताजी की आज्ञा का अवहेलना की और उन्होंने वीतराग रह करके और वैराग्य रूप से जीवन धारण किया। पिताजी का उनको श्राप लगा। पहले वो गंधर्व हुए और गंधर्व के बाद में फिर जब उनके द्वारा दूसरी गलती हुई तो उसके पश्चात उनको एक दासी के पुत्र के रूप में जन्म लेना पड़ा। और दासी के रूप में जब उन्होंने जन्म लिया पुत्र के रूप में, तब उनका सत्संग हुआ और उस सत्संग के कारण से उनके जीवन में जो परिवर्तन हुए, उसके बाद में उन्होंने सब वेद, पुराण सबका अध्ययन किया। इसके बावजूद भी उनको ये रहा कि मेरे को अभी पूरा ज्ञान नहीं है। तब उन्होंने सनत कुमारों को अपना गुरु बना करके सनत कुमार से आत्मज्ञान के बारे में पूरा जो है साक्षात्कार किया और आ, उसी आत्मज्ञान के फलस्वरूप बाद में ये जो नारद द्वारा यद्यपि करीब दस पुस्तकें लिखी बताई जाती हैं, लेकिन वर्तमान में नारद भक्ति सूत्र, नारद संहिता मुख्य रूप से समाज में प्रचलित हैं।
अब दरअसल पत्रकारों के कार्यक्रम में बोलना बड़ा जोखिम का काम है। या तो वो बात कहें जो इनको बहुत अच्छी लगे तो फिर बात नहीं हुई, या बात वो कहें जो आप और हम अनुभूति करते हैं इस देश में, तो वो वो बात है जो और न कहें तो हमारी क्रेडिबिलिटी दांव पर आती है। और बीच बीच की बात करते रहें तो और भी मुश्किल काम है। और यदि नारद ऋषि यह तय कर लेते कि मुझे सच नहीं बोलना, तो क्षमा करना, तत्कालीन परिस्थितियों के अंदर संवाद प्रेषण का काम, आसुरी शक्तियों पे हमारी देवीय शक्तियों को सजग करने का काम जो उन्होंने किया, वो शायद नहीं कर पाते। इसलिए ये नारद ऋषि के नाम पर कार्यक्रम का आयोजन करना, उनकी जयंती के अवसर पर विश्व संवाद का कार्यक्रम हमारे जड़ों से जोड़ने वाला कार्यक्रम है, हमारी रूट से हमको जोड़ता है। और जो जड़ों से कट जाए, कोई पेड़ है, पेड़ के नीचे से जड़ें चली गई तो वो पेड़ समाप्त हो जाता है। इसलिए मैं विश्व संवाद केंद्र को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूं, बधाई देता हूं कि उन्होंने जड़ों से जुड़ने वाला एक कार्यक्रम आज यहां पर आयोजित किया।
आप देखें कि जब चाहे जहाँ मर्जी पहुँच जाते हैं और जहाँ आवश्यकता होती है वहाँ वो सबसे पहले नारद जी मिलते हैं, जहाँ संवाद शुरू करने की आवश्यकता है। तो आजकल टीआरपी और सबसे तेज सबसे आगे का जो जमाना नहीं था, उससे पहले भी जो तीनों लोक में तेज गति, नारद जी की गति पकड़ना आज के तेज तर्रार चैनलों के भी बस की बात नहीं है। तो पत्रकारिता के लिए गति का क्या महत्व है, इसे नारद जी रेखांकित करते हैं। दूसरा, आज हम देखते हैं कि सभी अखबारों में, चैनलों में बीट रिपोर्टर्स होते हैं। बीट बटी हुई होती है, स्टेट ब्यूरोज होते हैं, लोकल ब्यूरो होते हैं और हर जगह पर बीट होती है। आप देखेंगे कि हर चैनल में एक जो संवाददाता है, जो कांग्रेस कवर कर रहा है वो कांग्रेस कर रहा है, जो भाजपा कर रहा है वो भाजपा कर रहा है, जो कम्युनिस्ट कर रहा है वो कम्युनिस्ट कर रहा है। और कांग्रेस में भी जो कांग्रेस कवर कर रहा है वो गांधी परिवार ही कर रहा है, गांधी परिवार में भी राहुल गांधी को ही कवर कर रहा है और राहुल गांधी जरा भी कवर नहीं हो पा रहे, फिर भी रिपोर्टर उन्हें कवर कर रहा है। पत्रकारिता इस तरह से कर, काम कर रही है। मगर आप नारद जी के समय देखिए, वो देवताओं को भी कवर कर रहे हैं तो साथ में असुरों को भी उसी गति से कवर कर रहे हैं। सोर्सेज का संकट नहीं है, कहीं उनकी एंट्री बैन नहीं है और किसी को सुहाती हो ऐसी बातें करने का कोई उनको चाव भी नहीं है और बाकियों को भी पता है कि उनकी मर्यादा कहां है और नारद जी कहां से शुरू होते हैं। तो ये एक पत्रकार की गरिमा भी है, उसकी एक्सेस भी है और असुर भी खड़े हो जाते हैं और देवता भी खड़े हो जाते हैं, ये उसका सम्मान भी है। इसके साथ ही एक और चीज भी है। आजकल प्राइम टाइम पर एक बड़ा चिल्लाने वाला शो चलता था पहले, तीन लोग बिठा लिए, पांच लोग बिठा लिए, मगर एंकर इतनी जोर से बोलता था कि तीन की बात एक तरफ, तीन जमा एक के बराबर अकेला एंकर बोलता था। वो बंद हो गया तो अब उसके कुछ गुटका संस्करण कुछ और चैनलों पर शुरू हो गए हैं। आप नारद जी की बात में देखें तो बात ऊंची होती है, आवाज ऊंची नहीं होती। शब्दों का चयन देखें, गरिमा हमेशा संवाद की बनी रहती है। ये जो वीणा और कीर्तन वाली बात है, करताल वाली जो बात है, ये बताता है कि एक लयात्मकता है, संवाद की एक रुचि बनी रहनी चाहिए, अन्यथा संवाद थोड़े दिन बाद बोझिल हो जाता है। तो नारद जी बहुत सारी चीजें बताते हैं, शब्दों का चयन, वाणी कैसी हो, शब्द कैसे हो, गति कैसी हो, सोर्स कैसे हो, पकड़ कैसी हो, और जहां डेडलॉक्स आ जाएं, बात जब रुक जाए तो थोड़ा सा नमक मिर्च लगा के फिर आगे बात बढ़ा दी जाती है। ये भी नारद जी जानते हैं।
सब हालत अभी जर्नलिज्म का ये है, हितेश शंकर जी भी जानते हैं, हम सब लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ अब संपादक नहीं है अखबार के अंदर, हमारे यहाँ संपादक और मैनेजर है जिसका काम खबर कलेक्ट करना भी है और विज्ञापन लाना भी है। पहले कम से कम इतनी शर्म तो थी कि संपादक अलग होता था और मैनेजर अलग होता था, लेकिन हितेश शंकर जी अब हमारे यहाँ एक ही हो गया है, वही खबर लाता है, वही विज्ञापन लाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उसको इस बात की चिंता नहीं है कि मुझे
खबर लानी है, उसको इस बात का डर है कि जो मेरे को तनख्वाह इतनी मोटी दी जा रही है उसमें विज्ञापन आना चाहिए। उसको टारगेट दे दिया जाता है कि आपको हर महीने का टारगेट इतना है, साल भर का टारगेट इतना है, तो उसका सारा ध्यान जो है वो खबरों के बजाय अब विज्ञापन पे हो गया। इसका कारण यह है कि इस पत्रकारिता पर व्यावसायिकता हावी हो गई है, कमर्शियलिटी इतनी आ गई है कि सारा ध्यान उनका लगा हुआ है। बड़े बड़े औद्योगिक घराने आ गए हैं जिन्होंने चैनल चला लिए हैं, जिन्होंने अखबार चला लिए हैं। अब उनका काम जर्नलिज्म नहीं रह गया है, उनका काम सिर्फ अपने व्यवसायों को संरक्षित करना रह गया है। तो ऐसी स्थिति में मेरा ऐसा अनुभव है कि जो पत्रकार है उसकी स्थिति बिल्कुल गौण हो गई है। आप हमको चाहे कितना ही कोस लो, लेकिन हमारी चल ही नहीं रही है, हम कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं।
पत्रकार सम्मान समारोह के दौरान जिन पत्रकारों को सम्मानित किया गया उनमें दैनिक भास्कर के गिरीश दादिच, राजस्थान पत्रिका से सुनील जैन, दैनिक नवज्योति से विक्रम चौधरी, ईटीवी से अभिजीत दवे, वरिष्ठ पत्रकार गिरधर तेजवानी, मरूर प्रहार से गोपाल सिंह लबाना और swami News से रूपेंद्र शर्मा को केंद्र की ओर से प्रशंसा पत्र, श्रीफल, स्मृति चिन्ह और शोल उड़ाकर सम्मानित किया गया।
श्रीमान रूपेंद्र कुमार शर्मा, आपका जन्म उन्नीस सौ चौरासी में हुआ। आपने स्नातक की डिग्री ली, उसके पश्चात 1986 में स्थानीय चैनलों में कैमरे का काम किया। 2003 से लगातार आप swami News चैनल के इंचार्ज रहे। डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म का निर्माण, दूरदर्शन के लिए भ्रमण एपिसोड आपने संपादित किया। पाँच वर्षों से संपादकीय प्रभारी swami News के रूप में आप कार्य कर रहे हैं। राज्य भर में जाकर प्रादेशिक संस्कृति को बढ़ाने के लिए आपने डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म का भी निर्माण किया। फ़िल्म निर्माण के क्षेत्र में आप कई संस्थाओं से पुरस्कृत हो चुके हैं तथा विभिन्न साहित्यिक पुस्तकों में का संपादन भी आपके माध्यम से हुआ। मैं आपका सम्मान करते हुए अत्यंत हर्ष की अनुभूति करते हैं।